Hi guys, welcome to my channel Abroad Kick. तो आप लोगों को होप करता हूँ कि मेरी सारे Videos जो मैं बना रहा हूँ शायद आपको भी हेल्प हो रही हो उस चीज़ में। तो आज हम जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो एवरी स्टूडेंट और जो भी लोग यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है ना, इंडिया से, चाहे वो स्पाउजल वीज़ा पे आ रहे हैं या Student Visa पे आ रहे हैं, तो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है बीआरपी। तो ये बीआरपी क्या चीज़ है और हम डिस्कस करेंगे कि वो कहाँ से मिलता है, उसका क्या यूज़ है आपके यहाँ पर जब आप यूके के अंदर आते हो, आपका मतलब डे टू डे लाइफ में, ठीक है ना, आपको वो कहाँ से कलेक्ट करना है और किन किन चीज़ों में आपका वो BRP card जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। तो गाइज़ जिसने भी मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया यार, प्लीज़ लाइक करें, Subscribe the my channel. और 80% लोगों ने गाइज़ मेरा चैनल Subscribe नहीं किया। बात करते हैं गाइज़ BRP card. तो जि, जिस जिन लोगों का गाइज अभी इंडिया में उन्होंने Student Visa अप्लाई किया है, मे बी लाइक सितंबर इनटेक और जो भी नेक्स्ट ईयर के लिए करेंगे, करना जा रहे हैं, तो मैं आप सब लोगों को एक चीज़ बता दूं, जब भी आप अपना वीज़ा अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर वो आपसे पूछता है कि आप कहाँ पर रिसाइड करते हैं। तो लाइक अगर जो भी कॉलेज के जो भी स्टूडेंट्स होते हैं उनका जो BRP card मतलब जो भी वो एड्रेस मांगेंगे वो आपके कॉलेज का एड्रेस मांगते हैं जो आपको वहाँ पर देना पड़ता है। लेकिन अगर आप कॉलेज से नहीं है, जैसे स्पाउजल वीज़ा पे हैं, तो उन केस आपको वहाँ पर अपना वो एड्रेस डालना है जहाँ पर आप रुकेंगे, रेंट पे जो भी आपने लिया है, एग्रीमेंट हो गया, जो भी उससे रिलेटेड हो गया, वो आपको वहाँ पर वो एड्रेस देना है, ठीक है ना गाइज। तो ये आपकी जब आप वीज़ा अप्लाई करने जाते हैं तो ये प्रोसेस है। तो जब आपका वीज़ा लगकर आ जाता है तो आप लोग अपना पासपोर्ट पर जो डेट है वो आप अपनी चेक करते हैं गाइज। तो वो डेट आप चेक करी, ठीक है, वो डेट आपका जो पासपोर्ट के ऊपर स्टैम्प है वो थ्री मंथ्स के लिए वैलिड होता है गाइज। तो जो इनिशियली जो अभी बिफोर लॉकडाउन या आप कह सकते हैं बिफोर कोविड वो वन मंथ था, ठीक है। तो आपको पहले क्या होता था कि वन मंथ के अंदर यहाँ पर यूके के अंदर आना ही आना है, बट अब वो डेट बढ़ा करके थ्री मंथ्स कर दी है उसकी वैलिडिटी। तो वो जो वीज़ा है वो टेम्प्रेरी वीज़ा होता है गाइस, ठीक है ना। वो उस टाइम वो जस्ट फॉर immigration पर्पस होता है कि आप अपनी होम कंट्री से यूके अंदर आ रहे हैं, तो वो आपका एक टेम्प्रेरी स्टैम्प हो गया जिसके थ्रू आप यहाँ पर एंटर करोगे, ठीक है ना। तो ये आपका टेम्प्रेरी वीज़ा हो गया। लेकिन आपके वीज़ा जब आपका आता है लगकर आपके पासपोर्ट पे, उसके साथ एक आपके पास एक डॉक्यूमेंट होता है, उस डॉक्यूमेंट के ऊपर आपका एग्जैक्टली मतलब डेट डेट उसमें टाइम लिखा होता है कि जब आप वहाँ पर लैंड करते ही आपको विद इन अ टेन डेज़ के अंदर आपको अपना बीआरपी कलेक्ट करना है। और उसके नीचे जैसे in case of students, student के केस में जो एड्रेस लिखा होता है वो कॉलेज का एड्रेस लिखा होता है, और जो भी स्पाउजल वीज़ा पे या जो अपना इंडिविजुअली गए हुए हैं लाइक फॉर जॉब पर्पस या कोई स्पाउजल वीज़ा पे गया हुआ है, उनके केस में उनका वो एड्रेस लिखा होगा जो उन्होंने at the time of visa apply करते टाइम उन्होंने आप वो सबमिट कराया होगा, ठीक है ना। तो वो आपका एड्रेस से आपको पता चल जाएगा कि आपको अपना वीज़ा कैसे लेना है, क्या करना है। तो जब आप यहाँ पर आ जाते हो, आप यहाँ पर लैंड कर लेते हो, तो फर्स्ट थिंग गाइज आपको चाहिए होता है एक mobile number, ठीक है। एक्टिव mobile number आपको चाहिए और वो बहुत ही मैंडेटरी है। आपको कैसे भी करके या लैंड करते ही एयरपोर्ट पे आप सिम परचेज़ कर सकते हैं या घर पे ऑर्डर कर सकते हैं, वो आपके हैं हाथ में है कि आपको कैसे करना है। तो ये आपका मतलब एक आप कह सकते हैं कि इनिशियल एक चीज़ है जो आपको बहुत मैंडेटरी है, जो चाहिए, एक रिक्वायरमेंट है बीआरपी कलेक्शन के लिए। तो for case of like student, student के केस में क्या होता है कि जैसे मेरा केस में था, यहाँ पर लॉकडाउन था, तो मेरा जूम कॉल के थ्रू जो कॉलेज की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जब आप बिफोर आप अपने कॉलेज में एनरोल करते हो किसी भी कोर्स के लिए, उससे पहले आपको अपना बीआरपी जो है वो कलेक्ट करना होता है गाइस। तो बीआरपी कलेक्शन का वो एक वे है फॉर स्टूडेंट्स। तो मेरा कॉलेज के थ्रू इंटरव्यू हुआ, उन्होंने मेरा ओरिजिनल पासपोर्ट चेक किया, mobile number मेरे से लिया, और जो मेरे पासपोर्ट के ऊपर immigration स्टैंप थी जब मैं यहाँ पर लंदन में लैंड हुआ था, यहाँ पर यूके में, तो वो स्टैंप उन्होंने चेक करी, उसकी फ़ोटो उन्होंने मेरे से ली, ठीक है। वो वेरीफाई होने के बाद आपका mobile number वेरी वो आपसे लेंगे, तो वो आपसे लेने के बाद वो आपको एक कंफर्मेशन ईमेल करेंगे कि हाँ they are like good to go, they वो आपका BRP card जो है वो बाई पोस्ट आप जहाँ पर रह रहे हैं, क्योंकि सेम ही एड्रेस आपने अपने जब आप यहाँ पर आते हो जहाँ पर रह रहे हो वो एड्रेस आप अपने कॉलेज की प्रोफाइल में ऐड करोगे एनरोलमेंट से पहले, तो वो एड्रेस पे ही आपको by post I think within one और टू डेज़ आपको आपका BRP card मिल जाता है गाइस। तो उस BRP card पे आपकी कोर्स की पूरी स्टार्ट और एंड डेट लिखी होती है, plus four four months extra होते हैं, ठीक है। तो ये तो आपका प्रोसेस हो गया कि आप स्टूडेंट के केस में कैसे कलेक्ट करें, but in case of spousal visa वहाँ पर आपके नियर बाय पोस्ट ऑफिस का एड्रेस लिखा होगा जहाँ पर आपको जाकर कलेक्ट करना है आपका BRP card. तो वहाँ पर भी आपको अपना mobile number, आपका पासपोर्ट आपको लेकर जाना है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो हैं वो आपके mobile number से just for like information link करने के लिए वो यूज़ करेंगे।
और जो सेकंड जो है पासपोर्ट से वो वेरीफाई करेंगे कि that he is the right person, क्योंकि वो BRP card आपके बिहाफ पे Student Visa के केस में सिर्फ कॉलेज को देते हैं और किसी को भी BRP नहीं देंगे, तो वो कलेक्शन आपको खुद ही करना पड़ेगा गाइस। तो ये तो आपका हो गया कि आपको कलेक्ट कैसे करना है। उसके बाद आता है कि BRP card होता क्या है। Basically actually in UK BRP card is the visa for you, ठीक है। वो एक कार्ड होता है जिसमें आपका स्टार्ट एंड डेट सब लिखा होता है, आपका वर्क परमिट भी उसी के ऊपर लिखा होता है कि आप कितने आवर्स ऑन Student Visa काम कर सकते हो, और in case of spousal visa भी उसके ऊपर आवर मेंशनड होते हैं कि कितने आवर पर वीक आप काम कर सकते हो ऑन दिस वीज़ा, ठीक है। तो ये होने के बाद जब आपको BRP card मिल जाता है तो फर्स्ट थिंग जो आपको करनी है गाइस, आपको अपना यूके के अंदर Bank account खुलवाना है। तो वहाँ पर भी आपको अपना BRP card देना पड़ेगा विद योर पासपोर्ट, ठीक है। वो क्योंकि एक परमिट है आपके पास दैट यू आर स्टूडेंट, ठीक है, तो वो उससे वेरीफाई करते हैं, तो आपका एक स्टूडेंट अकाउंट ओपन होएगा यूके के अंदर। उसके बाद आपका नेक्स्ट जो थिंग आती है वो आता है यहाँ पर हेल्थ केयर सिस्टम। तो यहाँ पर होता है हमारा, हम यहाँ पर जो होता है वो होता है NHS, नेशनल हेल्थ जो सर्विस होती है, उससे आपको कनेक्ट करने के लिए गाइस आपको अपना BRP card उनको सबमिट कराना पड़ता है, जिससे आप वेरीफाई होते हैं दैट यू आर स्टूडेंट और आप इस कॉलेज में पढ़ते हैं या एनरोल किया आपने इस कोर्स में। वो आपका एक परफेक्ट एग्जांपल है कि वो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, उसके बिना वो आपको कनेक्ट नहीं करने पड़ेंगे। तो डायरेक्टली आप यहाँ पर किसी डॉक्टर को रीच आउट नहीं कर सकते कि मेरे को ये इशू है या ये है, जैसे हम इंडिया में कर लेते हैं। तो यहाँ पर <laughs> आप ऐसे कुछ भी नहीं कर सकते। आपको यहाँ पर अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है और वो किसके थ्रू होता है, वो होता है NHS के थ्रू। तो वहाँ पर भी आपका B R, BRP card जो है बहुत मैंडेटरी है। तो जो लास्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है गाइस, जब भी आप किसी भी Part Time Job करने जाओगे, अगर आपको किसी को बताना है दैट यू आर स्टूडेंट और आप इतने आवर्स काम कर सकते हैं, तो वो आपका BRP card ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है उनके लिए। तो पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए और BRP card verification करवाएगा कि आप कितने आवर्स काम कर सकते हो legally in UK with your studies. और इन केस ऑफ अगर कोई इंडिविजुअली है जो भी स्पाउजल वीज़ा पे आया है, उनके केस में भी यही होने वाला है, ठीक है ना, जॉब्स को वेरिफिकेशन करने के लिए। तो मैं आपको बोलूँगा गाइस, जैसे ही आप यूके में आओ विद इन टेन डेज जल्दी से जल्दी आप अपना BRP card collect कर लो, क्योंकि उसके बेसिस पे आपकी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। अकाउंट्स हो गए, आपका हेल्थ इंश्योरेंस हो गया जो आपने इंडिया में परचेज़ किया था वीज़ा स्टैंपिंग के टाइम पे, तो वो लिंक BRP के थ्रू ही होता है। तो ये सारे मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हैं। तो होप गाइज आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक कर देना, Subscribe कर देना चैनल को, तो और अच्छी अच्छी Videos आपके लिए मैं लेकर आता रहूँगा। Okay guys, bye bye, take care.